कोरोना वैक्सीन पर चीन का दावा नौंबर तक वैक्सीन लाँच करने का दावा चीन के दावे में कितना दम कितनी कारगर होगी चीनी वैक्सीन पूरी दुनिया को कोरोना वाइरस का अभिशाप देकर चीन तमाग देशों के निशाने पर आ गया एक तरफ वाइरस दुनिया में तबाही मचा रहा था तो दूसरी तरफ चीन मेडिकल उपकरण बेच कर अपनी जेब भरने में लगा था अपनी इनी हरकोतों से चीन पूरी दुनिया में बदनाम हो चुका है दोखेबाजी और जालसाजी चीन की फितरत बन चुकी है चीन की किसी बात पर अब दुनिया का कोई देश भरोसा नहीं करता है अपने उपर लगे इनी बदनुमा दागों को हटाने के लिए चीन अब कोरोना की दवा पर बड़े बड़े दावे कर रहा है चीन के जिस शहर से कोरोना वाइरस की शुरुआत होई थी उसी शहर से अब वैक्सीन की खबरे आ रही है चीन ने दावा किया है कि वो इसी साल नौंबर के महिने में कोरोना की वैक्सीन लॉंच कर सकता है चीन दावा भले जो भी कर ले लेकिन बड़ा सवाल ये है कि चीन के इस दावे में कितना दम है क्या वाकई चीन नौंबर तक वैक्सीन को बाजार मिला सकता है इससे भी बड़ी बात ये है कि चीन की ये वैक्सीन आखिर कितनी कारगर सावित होगी कहीं ये वैक्सीन भी दूसरे चीनी माल की तरह नकली ना सावित हो जाए चीन कोरोना वाइरस के संक्रमन पर दुनिया की आँखों में खुल जोग चुका है अब ऐसे में कोरोना की वैक्सीन पर चीन के दावे पर यकीन करना भी आसान नहीं है चीन के सेंटर फॉर डिजीज कंट्रोल एंड प्रिवेंशन यानि CDC ने तावा किया है कि नवंबर तक कोरोना की वैक्सीन आम लोगों के लिए उपलब्ध हो जाईगी चीन में चार कोरोना वैक्सीन आखरी चरण में है इनमें से तीन वैक्सीन को मेडिकल स्टाफ को दिया जा चुका है सभी वैक्सीन के तीसरे चरण का क्लिनिकल ट्राइल चल रहा है क्लिनिकल ट्राइल के नतीजे स्तंतोष जनक है चीन की फार्मा कमपनी साइनो फार्मा की एक यूनिट अमेरिकी कमपनी सोनो वैक बायो टेक के साथ मिलकर वैक्सीन पर काम कर रही है दोनों कमपनिया मिलकर तीन वैक्सीन डवलप करने में जूटी है चौती वैक्सीन चीनी कमपनी कंसीनो बायोजिक्स बना रही है इस चौती वैक्सिन को ही जून के महिने में चीनी सैनिकों के इस्तेमाल के लिए मनजूरी दी गई थी चीनी कमपनी साइनोफार्मा ने जुलाई में ही दावा किया था कि वैक्सीन का तीसरे चरण का ट्राइल खत्म होने के बाद इस साल के अंत तक वैक्सीन बाजार में आ सकती है लेकिन अब चीन बड़े दावे के साथ कह रहा है कि वैक्सीन नौंबर के महिने में ही लोगों को मिलनी शुरू हो जाएगी चीन से शुरू हुए कोरोना वाइरस ने पूरी दुनिया को अपनी चपेट में ले लिया है पूरी दुनिया में 2 करोड 95 लाग से ज्यादा लोग इस वैरस के शिकार बन चुके हैं ये वाइरस 9 लाग से ज्यादा लोगों की जान ले चुका है वाइरस पर लगाम लगाने की कोई भी कारगर दवा अभी तक तयार नहीं हो पाई है दुनिया भर के वैग्यानी वैक्सिन डेवलप करने में लगे हैं वैक्सिन ही पूरी दुनिया के लिए उम्मीद की एक किरण है रूस ने भी वैक्सीन तयार करने का दावा किया है रूसी वैक्सीन बहुत जल्द ही जंता तक पहुँचने वाली है लेकिन इस वैक्सीन पर सवाल भी उठ रहे हैं कई देशों के वग्यानिकों ने रूसी वैक्सीन की विश्वस्रियता पर सवाल उठाए हैं आरोप ये लग रहे थे कि रूस ने जल्दवाजी में ये वैक्सीन लॉंच किया हलांकि रूस का दावा है कि उसकी वैक्सीन पूरी तरह सुरक्षित है इस नाजुक वक्त में पूरी दुनिया को वैक्सीन की जरुरत है वैक्सीन कहीं भी बने उसे किसी भी तरीके से तयार किया जाए वैक्सीन के सफल होने का दारोंदार सिर्फ दो बातों पर ठिका है पहली बात ये कि वो वैक्सीन कारगर हो और दूसरी बात कि उसके साइड इफेक्ट्स ना हो यानि वो पूरी तरह सुरक्षित हो अब चीन नौमबर तक वैक्सीन लाँच करने के दावे तो कर रहा है लेकिन चीनी वैक्सीन को भी इन दो कसोटिय पर खरा उतरना होगा अगर चीन वाकई में नौमबर तक ये कारगर वैक्सीन लाँच कर देता है तो ये पूरी दुनिया के लिए एक राहत का बैगाम होगा कुरोना वैक्सीन पर दावे सिर्फ जीन ही नहीं कर रहा है अमेरिकी राश्पती ने भी वैक्सीन को अक्टूबर में ही लाँच करने का दावा किया था डॉनल्ड ट्रम्प ने कहा था कि अमेरिका में राश्पती चुनाव से पहले ही वैक्सीन तयार हो जाएगी लेकिन अक्टूबर में वैक्सीन लाँच करने के बयान पर ट्रम्प अपने ही घर में गिरते हुए नजर आ रहे है अमेरीका में 9 नवंबर में राशपती चुनाव होना है ट्रंप दावा कर रहे हैं कि इस चुनाव से पहले ही वो अमेरिकी जंता के लिए वैक्सिन उपलब्ध करा देंगे ट्रम्प ने अमेरिकी राज्यों से कहा है कि वो एक नवंबर से वैक्सीन के बाटने का इंतिजाम कर लें लेकिन ट्रम्प के विरोधी इस दावे को राजनीती से प्रेरित बता रहे हैं ट्रम्प के बयान पर डेमोक्रेटिक पार्टी की उपराश्च्पती पद की उमीदवार कमला हैरिस ने कहा कि वैक्सीन को लेकर अमेरिकी राश्च्पती की बातों पर भरोसा नहीं है कमला हैरिस ने कहा कि वैक्सीन के बारे में वो वैग्यानी को और हेल्थ एक्सपर्ट्स की बातों पर यकीन करेंगी लेकिन डोनाल्ड ट्रम्प की बातों पर नहीं डेमोक्रेटिक पार्टी के राश्पति पद के उमीदवार जो विड़न ने भी वैक्सिन के दावे पर ट्रम्प को निशाने पर लिया ट्रम्प ने पहले भी ऐसी कई बाते कहीं हैं जो सच नहीं निकली है मैं इस बात को लेकर शिंतित हूँ कि क्या बाकई हमारे पास एक अच्छी वैक्सिन है और क्या हमारे लोग उस वैक्सिन को लेना नहीं चाहेंगे ट्रम्प अमेरिका के लोगों की भावनाव की अंदेखी कर रहे हैं अगर मुझे कल ही करोना की वैक्सिन मिल जाए तो मैं उसे जरूर लूँगा जहे इसके लिए मेरा चुनाब भी दाव पर क्यों न लग जाए ट्रम्प के दावों को सिर्फ सियासी गल्यारों में ही चुनावती नहीं मिल रही है मेडिकल जनरल दालेंसेट ने दावा किया है कि अक्तूबर तक सार्वजिनी को प्योग के लिए वैक्सिन उपलब्द नहीं हो पाएगी एक न्यूस चैनल को दिये इंटर्व्यू में दालेंसेट के चीफ एडिटर रिचर्ड हाटन ने कहा कि वैक्सिन लॉंच करने में जल्दबाजी नहीं की जा सकती इस जल्दबाजी से नहीं मुश्किले खड़ी हो सकती है उन्होंने कहा कि साफ तोर पर राश्पती ट्रंप इस बारे में गल्द है मुझे समझ में नहीं आता कि वो ऐसा क्यों कर रहे हैं ट्रंप के सलाकार निश्र तोर पर उन्हें बता रहे होंगे ये संबबभ है अमेरिका कुरोना वाइरस से सबसे जादा प्रभावी देश आये अमेरिका में 67 लाग से जादा लोग कुरोना वाइरस से संक्रमित हो चुके हैं करीब 2 लाग से जादा लोग अमेरिका में इस वाइरस से जान कवा चुके हैं ऐसे नाजुक महौल में ट्रंप पर शासन सवालों की घिरे में है ट्रम्प सरकार पर पहले प्यारोप लग चुके हैं कि सरकार कुरोना पर लगाम लगाने में नाकाम साबित हुई है ऐसे नाजुक महौल में राश्पती का चुनाव ट्रम्प के लिए एक नई चुनावती लेकर आ रहा है कुरोना पर घिरने के बाद अब टरंप वैक्सिन के जर्ये सत्ता के सिंगहासन तक पहुँचने का रास्ता ढूण रहे है टरंप को लग रहा है कि अक्टूबर तक वैक्सिन लॉंच करने का दावा करके वो अमेरिकी जनता को उम्मीद की किरन दिखा सकते है ये उम्मीद की किरन खुद टरंप के लिए भी आगे की रहा असान कर देगी लेकिन सवाल ये है कि जल्द बाजी में वैक्सिन लॉंच करने से जनता की सेहत के साथ खिलवार हो सकता है अगर वैक्सिन पूरी जांच के बगएर लॉंच कर दिया गया तो ये वैक्सिन आने वाले वक्त में नई चुनौती खड़ी कर सकती है क्या ड्रैगन के पास वाइरस का जखीरा क्या चीन में मौजूद है दुनिया को खत्म कर देने वाले एक से बढ़कर एक वाइरस क्या वुहान की रहसमाई लैब में चीन ने बना रखे हैं इंसानी वजूद को खत्म कर देने वाले वाइरस गुहान लैब में जांच से क्यों घबराते हैं जिनपिंग क्या पूरी दुनिया के सामने सच उजागर होने का डर जिनपिंग को सता रहा है चंद महीने में साल 2020 का अंत हो जाएगा कुछ महीनों में शायद कुछ बदलाव हो जाएं लेकिन चीन की लैब से निगले कुरोना वाइरस ने दुनिया में मौत का वूत आंडव किया है जिसके बारे में किसी ने सूचा तक नहीं धार चीन से पहले इस वाइरस को लेकर तमाम तरह किस सवाल उठे शक किये गए कहा गया कि ये चीन की गलतियों का नतीजा है लेकिन कुरोना कब, कहां से और कैसे फैला अब तक इस पर पुक्ता तोर पर कुछ भी नहीं कहा जा सका इसी कुरोना संकट के दौरान डराने और परिशान करने वाली खबर ये सामने आई कि कुरोना जैसा वाइरस फैलाने वाले चीन के पास एक दो नहीं बलकि 15 खतरनाक वाइरस मौजूद है और ये सभी 15 खतरनाक वाइरस चीन के उसी वहान शहर के उसी लैब में मौजूद है जहां से कुरोना के फैलने की बाते सामने आई वाइरस का ये जकीरा उसी वुहान इंस्टिटूट आफ वाइरोलोजी लैब में रखा है जहां से कुरोना का ये वाइरस फैला था चीन के उस लैब में मौझूद 15 सो से ज्यादा वो जानलेवा वाइरस है जिन पर बकाइदा रिसर्च चल रही है अब ज़रा अंदाजा लगाईए अगर कुरोना के वाइरस की तरहा बाकी वाइरस भी लैब से बाहर निकल आए तो क्या होगा अमेरिकी राश्रोपती डॉनल्ड टरम्प की फिक्र और गुस्सा यूही नहीं है कुरोना वाइरस जैसी महमारी के बीच ऐसी तमाम रिपोर्ट्स सामने आ चुकी है जिन में ये दावा किया जा रहा है कि चीन की जिस वोहान इंसिट्यूट और वाइरलोजी लैब से कुरोना वाइरस के निकलने की बात कही गई दावे की मुताबिक इस लैब के एक बड़े फिरिज में इंजा लेवा वाइरस का एक बैंक बना हुआ है जहां इन्हें सहीच कर रखा गया है नमस्कार मैं हूँ अन्शू शर्मा और हमें उम्मीद है कि आपको ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा ऐसे ही बाकी वीडियो देखने के लिए देखते रहें दे इंडियन समाचार और वीडियो पसंद आने पर हमारे चैनल दे इंडियन समाचार को लाइक शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले